नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करेंगे टीटीएल लैडर के बारे में। टीटीएल की फुल फॉर्म क्या है, टीटीएल लैडर को किस स्थान पर प्रयोग किया जाता है और उसके मेन पार्ट्स को किस किस नाम से जानते हैं, तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं अपने टॉपिक की तरफ। क्लिप बहुत बार पूछा जाता है टीटीएल, तो टीटीएल की फुल फॉर्म होती है turn table ladder. Turn table ladder यानी एक ऐसी लैडर जो कि चारों दिशाओं के अंदर 360 डिग्री एंगल के ऊपर घूम सकती हो, उस लैडर को ही टर्न टेबल लैडर के नाम से जाना जाता है। बहुत बार पूछ भी लिया जाता है कि टर्न टेबल लैडर को दूसरे किस नाम से जानते हैं, तो इसको हाइड्रोलिक लैडर के नाम से भी जाना जाता है। हाइड्रोलिक लैडर के नाम से भी इसको जानते हैं। कुछ इस प्रकार से एक ट्रक होगा, उस फायर ट्रक के ऊपर छत के ऊपर इसको इंस्टॉल कर दिया जाता है, जैसे इस प्रकार से। और यहां पे एक कुछ टेबल टाइप होती है जिसमें फायरमैन रेस्क्यू कार्य कर सकता है, जिसके माध्यम से इसमें खड़ा होगा। जब भी हाई राइज बिल्डिंग्स के अंदर रेस्क्यू कार्य करना होगा तो इस टेबल के अंदर बैठ करके और आराम से उस स्थान के ऊपर चला जाता है। यहां पे आगे की तरफ एक मॉनिटर लगा होगा, जब भी फायर फाइटिंग करनी हो हाई राइज बिल्डिंग्स के अंदर तो उस दौरान इस मॉनिटर के माध्यम से फायर फाइटिंग की जाती है, आग को बुझाया जाता है। फिर यहां से जो टीटीएल लैडर है उसके बीचों बीच एक होज जाती है जिसके अंदर किसी भी प्रकार की ज्वाइंट नहीं होगी, यानी कि इंस्टेंटेनियस मेल कपलिंग और फीमेल कपलिंग, इसके अंदर किसी भी प्रकार का ज्वाइंट नहीं होगा। डायरेक्ट यहां से नीचे से होज जाएगी और अंत तक इस मॉनिटर तक जुड़ जाएगी। क्योंकि जब भी एक्सटेंशन जो पीस इसका खुलता है और खुलने के पश्चात दोबारा वो बंद होती है तो उसके होज के जो लंग्स होते हैं उस एक्सटेंशन लैडर के अंदर फंस जाएंगे और इसका कारण से होज फट भी सकता है या डैमेज हो सकता है। तो इसलिए इस टीटीएल लैडर के बीचों बीच कभी भी किसी भी प्रकार के लंग्स या मेल या फीमेल जो कपलिंग्स होती हैं उनको नहीं जोड़ा जाता। अगर मैं बात करूं इसकी हाइट की तो लगभग इसकी हाइट जो होगी वो 300 फीट तक हो सकती है। 300 फीट तक टीटीएल लैडर किसी भी रेस्क्यू कार्य करने में सक्षम है। जिस स्थान पर हुक लैडर और एक्सटेंशन लैडर काम करना बंद कर देती है तो उस स्थान पर टीटीएल लैडर को यूज में लिया जाता है। इसका यूज मुख्य रूप से हाई राइज बिल्डिंग्स के अंदर रेस्क्यू कार्य के दौरान करते हैं या फिर सक्रिय जगह जिस स्थान के ऊपर अधिक जनसंख्या या आबादी हो तो उस स्थान पर भी रेस्क्यू जब कार्य करना होगा तो टीटीएल लैडर का यूज हम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें जो सक्रिय जगह होती है, जो सक्रिय गलियां होती हैं, जिस स्थान पर हम अच्छे तरीके से नहीं पहुंच पाते तो उस स्थान पर टीटीएल लैडर के माध्यम से हम पहुंच सकते हैं और किसी भी रेस्क्यू कार्य को या आग की दुर्घटना को हम नाकाम कर सकते हैं। तो यह होता है टीटीएल लैडर। अभी जो टीटीएल लैडर है जब खुलता है तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। देखिए यहां से ये जो जब खुलता है तो ये होगा मेन पीस, ये होता है मेन पीस। इस मेन पीस से दूसरी एक और निकलती है छोटी, वो होती है एक्सटेंशनल पीस। और इस एक्सटेंशन जो पीस होगी इसी के ऊपर ये जो टेबल है वो लगाई जाती है कुछ इस प्रकार। इस प्रकार से ये खुल जाती है। अब जब ये खुलती है तो इसकी जो इमेज है वो इस प्रकार की दिखाई देगी। फायरमैन इस स्थान पर बैठ करके इसमें यहां और किसी भी रेस्क्यू कार्य को अच्छे तरीके से कर सकता है। अब हम बात करें कि इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं। सबसे पहले होगा मेन पार्ट, मेन लैडर। जो मेन लैडर है वो होगी नीचे की, यहां से ये यहां से और यहां तक जब तक ये लैडर नहीं खुलती वो होगा मेन लैडर। इसमें बात करूं तो यहां से यहां तक और इसमें बात करूं तो यहां से लगभग यहां तक, ये जो पार्ट है वो होगा मेन लैडर।
फिर सेकंड आता है एक्सटेंशनल पार्ट, यार एक्सटेंशनल पीस भी इसको बोल सकते हैं। एक्सटेंड यानी कि फैलाव होना। जब एक लैडर से दूसरी लैडर जब निकलती है, बढ़ती है, तो उस पीस को ही बोला जाता है एक्सटेंशनल पीस या एक्सटेंशनल पार्ट। तो इस लैडर से, मेन लैडर से ऊपर की तरफ ये जो पार्ट निकला, इस पार्ट को जाना जाता है एक्सटेंशनल पार्ट के नाम से। और ये है टेबल, ये होगी टेबल। तो ये होता है क्या, एक्सटेंशनल पार्ट या पीस हम इसको बोल सकते हैं। फिर उसके पश्चात आता है जैक। टीटीएल लैडर जो होगी हाइड्रोलिक प्रेशर के माध्यम से काम करती है, तो इसके अंदर जैक होंगे। जैक के माध्यम से ही ये जो टीटीएल लैडर है वो काम करती है, एक्सटेंड होगी या फिर जब भी इसको बंद किया जाता है तो वो जैक के माध्यम से ही, हाइड्रोलिक जो प्रेशर जैक होता है उसी के माध्यम से ये काम करता है। तो इसमें एक जैक होता है, मेन लैडर होगी, एक्सटेंशनल पार्ट होगा और फिर इसके पश्चात आता है जैक। फिर नेक्स्ट आता है चार नंबर ट्रनियन। ट्रनियन यानी कि टीटीएल जो लैडर है वो 360 डिग्री एंगल के ऊपर जिस भी दिशा के अंदर हमें मोड़ना होगा तो तुरंत ही घूम जाती है। जैसे यहां से इस स्थान से हमने टीटीएल लैडर को स्टार्ट किया तो ये जो हुआ 90 डिग्री, यहां से यहां तक आ सकती है। फिर इसको अगर यूं घुमाना चाहें तो यहां तक कितना हुआ 90, 90 और 90 कितना हुआ 180 डिग्री। यहां तक घूम सकती है और यहां से ये यूं घूम सकती है, यानी कि एक बिल्कुल गोल दिशा के अंदर ये घूम सकती है 360 डिग्री एंगल के ऊपर। तो टर्नियन जो घुमाव वाला जो राउंड होता है वो होगा इसका 360 डिग्री एंगल के ऊपर अच्छे तरीके से ये घूम सकती है। फिर आता है एक्सल लॉकिंग डिवाइस। ये जो एक्सटेंशनल जो पीस होता है मेन पीस से जब निकलता है तो एक्सटेंड होने के पश्चात इसके अंदर एक लॉक होगा। जो लॉक होता है वो यहां पे होगा, जो कि एक्सटेंशनल पीस को बाहर निकलने से रोकता है। जितनी इसकी लिमिट होगी उतना ये बाहर निकल जाता है, फिर उसके पश्चात वो उसको रोक, रोक लेता है या फिर लॉक लगा देता है, एक्सटेंशन लॉकिंग जो डिवाइस है वो। तो ये भी यहां पर इस स्थान के ऊपर लगाया जाता है। फिर मैं बात करूं सेफ्टी डिवाइस, टीटीएल लैडर के अंदर कुछ सेफ्टी डिवाइस भी लगाए जाते हैं ताकि जब भी किसी भी रेस्क्यू कार्य को अंजाम देते हैं तो उस दौरान किसी भी प्रकार की दिक्कत का सामना हमें ना करना पड़े।
तो कुछ रबड़ जो होती हैं उसके माध्यम से इसकी जो स्विच वगैरह होंगी वो बनाई जाती हैं, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि जब भी इलेक्ट्रिक सप्लाई के दौरान हम काम करते हैं तो टीटीएल लैडर का यूज हम करते हैं। तो जब भी विद्युत बिजली के संपर्क में आएंगे तो जाहिर सी बात है करंट आएगा। तो इसलिए इस टीटीएल जो लैडर है इसमें इस ऊपर का जो एरिया है इसको कुचालक बनाया जाता है कुछ यंत्रों के माध्यम से, ताकि किसी भी प्रकार का फायरमैन रेस्क्यू कार्य जब करता है तो उसको नुकसान ना पहुंच पाए। तो ये होता है उसका सेफ्टी डिवाइस। इसके अलावा और भी बहुत सारे सेफ्टी डिवाइस इसके अंदर लगाए जाते हैं। तो ये था अपना टीटीएल जो लैडर होता है, टर्न टेबल लैडर या हाइड्रोलिक लैडर। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक आती रहेंगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।